नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खबर। मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह। महादेव की आराधना का महीना आने वाला है। आखिर ये महीना इस साल क्यों खास है, कब से कब तक चलेंगे ये श्रावण मास, आइए जानते हैं। कुल कितने सोमवार होंगे इस बार, शिव भक्त कांवड़ियों के लिए क्या है प्रशासन का प्लान, शिवालयों में कैसी चल रही है तैयारियां, इन सब पर आज की खबर की एक खास रिपोर्ट। 18 जुलाई से 16 अगस्त तक सावन अधिमास रहेगा। इसे मलमास और पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है। दरअसल वैदिक पंचांग की गणना सौर मास और चंद्रमास के आधार पर की जाती है, जिसमें चंद्रमास 354 दिन और सौर मास 365 दिन का होता है। इन दोनों का अंतर 11 दिन का होता है। यही अधिमास कहा जाता है। यही कारण है कि 2023 का सावन 8 सोमवार का होगा। प्रशासन ने सावन में कांवड़ यात्रियों के लिए विशेष इंतजामात किए हैं, जिसमें ड्रोन से निगरानी, यात्रा मार्ग का अतिक्रमण हटाना, यात्रा का रूट निर्धारण करना, कांवड़ यात्रियों के लिए रात्रि विश्राम की सुविधा पर काम शुरू कर दिया गया है। वहीं मंदिरों और शिवालयों में भक्तों की सुरक्षा और सुविधाओं की तैयारियों में भी स्थानीय प्रशासन जुटा हुआ है। फिलहाल आप भी सावन का इंतजार कर रहे हैं और हम भी। इस बार सावन 8 होने वाले हैं, तो इस बार 2023 का जो सावन है वो काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए आज की खबर।